नमस्कार, आप देख रहे हैं एवन उत्तराखंड और मैं हूं आपके साथ आयुषी गुप्ता। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की हेडलाइंस के साथ। उत्तराखंड के चुनाव में पीएम मोदी की पहली फिजिकल रैली, श्रीनगर में रैली को संबोधित कर की वोट की अपील। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक, गढ़वाल सांसद तीरथ सिंह रावत और भाजपा प्रत्याशी रहे मौजूद। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की भी उत्तराखंड में एंट्री। मंगलौर में जनसभा को संबोधित कर केंद्र और राज्य सरकार पर बोला हमला, कांग्रेस के पक्ष में मतदान की अपील। रुड़की में बसपा की ओर से चुनावी जनसभा का आयोजन, बसपा सुप्रीमो मायावती ने जनसभा को किया संबोधित, बीएसपी के पक्ष में मतदान करने की अपील। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया भी दे रहे चुनाव प्रचार को धार। खटीमा में जनसभाएं और रोड शो कर मांगे वोट, कहा विकास का एजेंडा सिर्फ आपके पास। उत्तराखंड में कोविड संक्रमण घटा लेकिन खतरा भी बरकरार, 5 की मौत, 713 नए संक्रमितों की पहचान, तो करीब 2155 मरीजों ने दी कोरोना को मात। और अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्रीनगर स्थित एनआईटी उत्तराखंड के मैदान में चुनावी सभा को संबोधित किया। जनसभा में प्रदेश के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक, गढ़वाल सांसद तीरथ सिंह रावत और भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर धन सिंह मौजूद रहे।
उन्होंने छोटा छोटा वीडियो और डाला हुआ है, तो मेरे पास वो भी आया घूमता फिरता। और उत्तराखंड की माताएं बहनें जिस प्रकार से मुझे आशीर्वाद दे रही है, क्या क्या मिला उसका वर्णन कर रही है। पानी के विषय में भाव विभोर होकर के बोल रही है। माताएं बहनें, ये आपके आशीर्वाद है ना, मैं आपको कभी निराश नहीं होने दूंगा। मैं जी जान से आपके लिए काम करता रहूंगा। ये आपका स्नेह, आपका ये आशीर्वाद मुझे शक्ति देता है, ऊर्जा देता है। दिन रात माताओं बहनों आपके लिए काम करने के लिए मेरा मन दौड़ता रहता है, काम करने के लिए दौड़ता रहता है। आज उत्तराखंड में करीब 8 लाख घरों तक पाइप से पानी पहुंच रहा है। इन्होंने दशकों तक पहाड़ के ग्रामीणों को पत्थरों पर पैदल चलने के लिए मजबूर किया। हमने पिछले 5 सालों में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के तहत इतनी सड़कें बनाई जितनी उत्तराखंड बनने के बाद से अब तक नहीं बनी। इन्होंने अस्पताल।
उत्तराखंड के अल्मोड़ा में पीएम मोदी की जनसभा की तैयारियां लगभग पूरी हो गई हैं। 11 फरवरी को प्रधानमंत्री हेमवंती नंदन बहुगुणा स्टेडियम में जनता को संबोधित करेंगे। जनसभा के लिए पंडाल का निर्माण कार्य पूरा होने वाला है। वहीं भाजपा प्रदेश महामंत्री सुरेश भट्ट ने पीएम मोदी में शामिल होने के लिए कार्यकर्ताओं का आह्वान किया है।
ये बहुत सौभाग्य है कि दुनिया के सबसे शक्तिशाली और लोकप्रिय नेता, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री 11 तारीख को अल्मोड़ा की इस पावन धरती पर हमारी इस सांस्कृतिक नगरी में आ रहे हैं। माननीय मोदी जी को लेकर के अल्मोड़ा में भारी उत्साह है। पूरे जिले की जनता मोदी जी के स्वागत के लिए आतुर है, उत्साहित है और जिस प्रकार का उत्साह कार्यकर्ताओं में और आम जनता में देखने को मिल रहा है, उससे लगता है कि मोदी जी को सुनने के लिए भारी मात्रा में लोग स्टेडियम में पहुंचेंगे। और मोदी जी का जिस प्रकार से उत्तराखंड के प्रति उनका प्रेम, उनका लगाव और उत्तराखंड को जिस प्रकार से वो विकसित करना चाहते हैं, आने ये वाली सदी उत्तराखंड की सदी होगी, इस विजन के साथ जिस प्रकार से उत्तराखंड का विकास करने का।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 11 फरवरी को अल्मोड़ा दौरे को लेकर पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन द्वारा सुरक्षा के कड़े इंतजाम की तैयारी की जा रही है, जिसको लेकर डीआईजी नीलेश भरने ने बताया कि 500 से अधिक पुलिस बल और हाई सिक्योरिटी के लोगों को यहां पर लगाया गया है और पूरे इलाके में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
माननीय प्रधानमंत्री जी का जो है कल यहाँ अल्मोड़ा में दौरा है, जिसको लेके अब जो है समस्त पुलिस विभाग की जो है ब्रीफिंग अभी की गई है। तो इसमें जो एज पर जो प्रोटोकॉल है, समस्त जो है वो राजपत्रित अधिकारी जो है वो एसपीज के यहाँ 4 लगे हुए हैं, उसके बाद 12 सीओज लगे हुए हैं और उसके अलावा जो है यहाँ लगभग 500 के करीब जो है कर्मचारी अधिकारी भी लगे हुए हैं। 2 कंपनी पीएसी है, 2 कंपनी पैरामिलिट्री भी लगी हुई है। इसके अलावा जो है सारी जो समस्त जो डॉग स्क्वाड है, एंटी माइंस है, एएस चेक टीम है, समस्त टीमें।
14 फरवरी को मतदान के लिए अब गिनती के दिन ही बाकी हैं। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने उत्तराखंड के मंगलौर में एक जनसभा को संबोधित किया और कांग्रेस और राज्य सरकार पर हमला बोला। इस दौरान कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी देवेंद्र यादव और राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव वल्लभ, विधायक काजी निजामुद्दीन साथ रहे।
कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार दो हिंदुस्तान बना रही है। एक हिंदुस्तान अरबपतियों का, प्राइवेट हवाई जहाज का, मर्सिडीज गाड़ी का, चुने हुए लोगों का हिंदुस्तान, उसमें 5, 10, 15 अरबपति है। और दूसरा हिंदुस्तान करोड़ों लोगों का, गरीब बेरोजगार हिंदुस्तान। दो हिंदुस्तान बन रहे हैं। आप इस बात से सहमत हो? मानते हो इस बात को? अमीर हिंदुस्तान में जो भी आपको चाहिए, एयरपोर्ट चाहिए, पोर्ट चाहिए, कोई भी बिजनेस चाहिए, आप ले सकते हो, मगर अरबपति होना पड़ेगा। अगर अरबपति नहीं हो तो उस हिंदुस्तान में आपके लिए कोई जगह नहीं है।
भाषण में मैंने ये भी कहा कि नरेंद्र मोदी जी ने देश को बांटने का काम किया, नफरत फैलाने का काम किया। और मैंने चीन के बारे में बोला कि चीन की सेना हिंदुस्तान की जमीन के अंदर आज बैठी है, मगर नरेंद्र मोदी उसके बारे में कुछ नहीं कहते। लंबा भाषण दिया नरेंद्र मोदी ने। भाषण में कांग्रेस पार्टी के बारे में उन्होंने गलत बोला, मेरे बारे में तो बोलते ही हैं। पूरा का पूरा भाषण उन्होंने कांग्रेस पार्टी के बारे में अपना समय।
आम आदमी पार्टी के नेता एवं दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने पार्टी के चुनाव प्रचार को धार दी। उत्तराखंड के 3 दिवसीय दौरे पर खटीमा पहुंचे मनीष सिसोदिया ने चुनावी रण में मोर्चा संभाला और पार्टी प्रत्याशियों के लिए घर घर जाकर प्रचार, जनसभाएं और रोड शो किया। सिसोदिया ने नानकमत्ता पहुंचकर घर घर जाकर लोगों से संपर्क किया और पार्टी की नीतियों और गारंटी की जानकारी दी। उत्तराखंड के अल्मोड़ा में विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। इसी को लेकर भाजपा सांसद अजय टम्टा के नेतृत्व में दर्जनों अधिवक्ताओं ने पार्टी की सदस्यता ली। साथ ही भाजपा को विधानसभा चुनाव में जिताने का संकल्प लिया। इस दौरान सांसद अजय टम्टा ने कहा कि इतनी तादाद में अधिवक्ताओं का भाजपा की तरफ होना सकारात्मक है।
भारतीय जनता पार्टी की शुरुआत जो हुई है अल्मोड़ा में, वो अधिवक्ता शोभन सिंह जीना जी के माध्यम से ही जनसंघ की शुरुआत, भारतीय जनता पार्टी की शुरुआत हुई। और वो हमारे एमएलए भी रहे, मंत्री भी रहे उत्तर प्रदेश के टाइम में। ऐसे ही हमारे गोविंद सिंह बिष्ट जी बहुत वरिष्ठ, सबसे पहले उत्तर प्रदेश में विधायक भी रहे। ऐसी रामचंद्र जोशी जी वो भी अधिवक्ता रहे और ऐसी हमारे कार्की साहब वो भी चुनाव लड़े। तो अधिवक्ताओं के कारण ही भारतीय जनता पार्टी की शुरुआत यहाँ मेरे लोकसभा क्षेत्र में रही है। हमारे बच्चे सिंह रावत जी भी अधिवक्ता रहे, अजय भट्ट जी भी अधिवक्ता रहे। तो आज हमारे प्रबुद्ध जन के रूप में अधिवक्ताओं का पूर्ण सहयोग हमारी पार्टी के साथ अपना आशीर्वाद देने के लिए है। तो मैं आज के कार्यक्रम में सभी अधिवक्ताओं को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
बहुत बड़ा सौभाग्य है कि ऐसे प्रबुद्ध जन समाज में जिनका बहुत विशिष्ट स्थान है, जो हमेशा हर एक इंसान को मदद करने का स्वभाव रखते हैं, वो आज हमारी पार्टी में आकर हमारी पार्टी का की ताकत को बढ़ाया है। और मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूं। कार्यकर्ता के रूप में मुझे पार्टी ने चुनाव लड़ाने का आशीर्वाद दिया है। मैं चुनाव लड़ रहा हूं तो मेरा भी बहुत बड़ी मेरी ताकत बढ़ाई है। और हमारे सारे संगठन का आदरणीय सांसद जी हमारे बीच में है। हम सबका आज ये लगता है कि इतने हमारे परिवार में आकर आप वो सभी लोगों का, जिनका मैं हार्दिक अभिनंदन भी करता हूँ, स्वागत भी करता हूँ, हमारे परिवार में सम्मिलित होकर आपने हमारी ताकत।
चलिए आपको उत्तराखंड के जागेश्वर से सीधे लाइव तस्वीरें दिखाते हैं। राहुल गांधी उत्तराखंडी स्वाभिमानी रैली में शामिल हो रहे हैं।
करवाई। आज हम यहां जनरल बीसी जोशी की भी याद करते हैं। उन्होंने देश की सेवा की और अपनी पूरी जिंदगी देश की रक्षा के लिए उन्होंने दी। तो आज उनकी हम याद करते हैं। चुनाव का समय है। उत्तराखंड में, गोवा में, पंजाब में और मणिपुर में चुनाव है। देश की हालत आप जानते हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वायदा किया था कि हर साल 2 करोड़ युवाओं को वो रोजगार अकाउंट में 15 लाख रुपए डाले। याद है आपको? कहा था कि काले धन मिटा देंगे, याद है? तो मेरा सवाल यह है, आजकल जब नरेंद्र मोदी भाषण करते हैं तो अपने भाषणों में वो रोजगार की बात, भ्रष्टाचार की बात,
उत्तराखंड के काशीपुर में भाजपा, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी समेत कई प्रमुख दल चुनाव प्रचार के लिए पूरा दमखम दिखा रहे हैं। वहीं समाजवादी पार्टी की साइकिल चुनावी रेस से पहले ही थम गई। आपको बता दें कि सपा प्रत्याशी बलजिंदर सिंह ने कांग्रेस प्रत्याशी एनसी बाबा को अपना समर्थन दे दिया है। काशीपुर के किसान कांग्रेस कार्यालय में कांग्रेस प्रत्याशी एनसी बाबा और कई वरिष्ठ कांग्रेसी कार्यकर्ताओं की मौजूदगी में सपा प्रत्याशी बलजिंदर सिंह ने अपने तमाम साथियों के साथ कांग्रेस प्रत्याशी को समर्थन दिया। वहीं कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जोरदार नारेबाजी के साथ उनका स्वागत किया।
कारण यह है कि जिस कारण भाजपा ने किसानों के साथ अत्याचार किया था और उसके दुख को देख के मुझे समाज सेवा करने का मौका मिला। उसके बाद में मैंने राजनीति में आके अपना टिकट के लिए दावेदारी की, लेकिन कहीं ना कहीं से ऐसा लग रहा था कि हमें पूरा जो सपोर्ट थी वो नहीं मिल पा रही थी। लेकिन ऐसा भी था कुछ कि अगर हम लड़ते तो कांग्रेस पार्टी को कुछ नुकसान था, इसलिए इसलिए हमें लगा कि मैं क्यों नहीं अपने कांग्रेस में शामिल होकर और भाई को मजबूत किया जाए। नहीं, वो तो देखो जी, विपक्ष पार्टी बोलेगी, वो तो कहेगी, इस बारे में तो कोई ऐसा मतलब नहीं है। नहीं, वो भी एक जोश था, लेकिन यहाँ की इस बार बदलाव करना था, क्योंकि 20 सालों से विनाश हो रहा है।
देखिए, कांग्रेस प्रत्याशी बलजिंदर सिंह जी आज कांग्रेस में शामिल हुए हैं अपने दलबल के साथ। जो भी सपा का व्यक्तित्व है वो आज कांग्रेस के साथ खड़ा है। कांग्रेस को बहुत बल मिला है क्योंकि ये सब किसान लोग हैं और किसानों के की इन्होंने उस समय किसानों के साथ खड़े होकर उनके आंदोलन में शिरकत की थी, बराबर सहयोग दिया था और किसान उनके साथ बहुत जुड़ा हुआ है। तो आज अगर ये लोग हमारे साथ जुड़ते हैं, कांग्रेस के साथ जुड़ते हैं, तो हमारी शक्ति दुगनी होती है। हमारी निश्चित है क्योंकि हम जिस गली मोहल्ले में, बाज़ार में, जहाँ भी कहीं जा रहे हैं, लोग यही कह रहे हैं कि इस बार हमें कांग्रेस को ही जिताना है, क्योंकि पिछले 20 साल में बीजेपी ने कोई काम नहीं किया, हमारे चीमा विधायक ने कोई काम नहीं किया और हमारे इस काशीपुर को जो कभी एक गुलदस्ता कहा जाता था, जो कभी भारत के नक्शे में अलग से दिखाया जाता था।
कर्णप्रयाग विधानसभा में त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिल रहा है। भाजपा से टिकट न मिलने से नाराज निर्दलीय प्रत्याशी टीका प्रसाद मैखुरी और मदन भंडारी भी खासा टक्कर दे रहे हैं, जिससे विपक्षी पार्टियों के माथे पर चिंता की लकीरें दिखाई दे रही हैं। टीका प्रसाद मैखुरी का कहना है कि 21 सालों में कर्णप्रयाग विधानसभा विकास के क्षेत्र में पिछड़ा हुआ है। स्वास्थ्य सेवाओं के लिए लोगों को शहर की ओर रुख करना पड़ रहा है। वहीं युवा प्रत्याशी मदन भंडारी को युवाओं का अच्छा खासा समर्थन मिल रहा है।
यहाँ तो मुद्दे ही मुद्दे हैं। आपने देखा आज तक 22 साल इस राज्य को बने हुए हो गए हैं। क्या हमारे स्वास्थ्य की स्थिति ठीक है क्या? आप देख सकते हैं कि हमारे जो हॉस्पिटल हैं वहाँ पर डॉक्टर हैं क्या? हमारे सारे जितने भी मरीज यहाँ पर आते हैं, प्रसूता आती हैं, किसी पे चोट लग गया, किसी का पेट दर्द हो गया, यदि वो किसी हॉस्पिटल में जाता तो वो सीधा यहाँ से देहरादून और ऋषिकेश रिफर हो जाता है। मेरा तो एक मन है कि मैं स्वास्थ्य के क्षेत्र में, चाहे वो मेडिकल कॉलेज, क्योंकि जब पौड़ी के अंदर 2 मेडिकल कॉलेज हो सकते तो हमारे जनपद में एक मेडिकल कॉलेज क्यों नहीं हो सकता। मैंने कहा है, पिछली बार भी मैंने मांग की थी कि जो हमारा बेस हॉस्पिटल सिमली है उसको उच्चीकृत करके मेडिकल कॉलेज बनाया जाए।
तो मुद्दे जो हैं वो जैसे पहला हमारा जो मुद्दा है, जिस मुद्दे को लेकर हम चुनाव मैदान में हैं, वो इस क्षेत्र की सबसे बड़ी समस्या है स्वास्थ्य सेवाओं की। स्वास्थ्य सेवाओं को बहाल करना एक सबसे बड़ा हमारा चैलेंज होगा और जिसको हम पहले साल में, अगर हमें जनता जो है विधानसभा में भेजती है तो पहले साल में जो है स्वास्थ्य सेवा को दुरुस्त किया जाएगा। दूसरा जो मुद्दा हमारा है वो गैरसैंण राजधानी का है। राजधानी के मुद्दे पे हम लगातार जो है मुखर रहे हैं। आने वाले समय में भी हम लगातार राजधानी के लिए लड़ेंगे और जनता अगर हमें साथ देती है, हमें चुन के भेजती है, तो पूरे प्रदेश में एक जन आंदोलन खड़ा किया जाएगा। और इस क्षेत्र में इस जो पहाड़ी राज्य हमारा है, इसकी राजधानी को यहाँ गैरसैंण में स्थापित किया जाएगा।
लग रहा है, बहुत उत्साह है हमारे कार्यकर्ताओं में, जनता में बड़ा उत्साह है। और निश्चित तौर पर जैसे 5 साल का भारतीय जनता पार्टी का जो प्रशासन रहा है, उस आधार पर आज चाहे वो कोई भी तबका हमारे समाज का हो, चाहे वो मातृशक्ति हो, हमारा अधिकारी कर्मचारी हो, हमारा युवा बेरोजगार हो, व्यापारी बंधु हो, सभी लोग इस भाजपा सरकार की कुनीतियों से त्रस्त हैं और लोगों ने मन बना लिया है कि इस बार हम कांग्रेस की पूर्ण बहुमत वाली सरकार लाएंगे और कर्णप्रयाग सहित हमारे जनपद की तीनों विधानसभाओं में कांग्रेस पार्टी।
लालकुआ विधानसभा क्षेत्र में निर्दलीय प्रत्याशी पवन चौहान ने अपना चुनावी संकल्प पत्र जारी किया। उन्होंने 29 बिंदुओं पर अपना संकल्प पत्र जारी करते हुए कहा कि उनकी पहली प्राथमिकता युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराना है। इसके अलावा बिंदुखत्ता को राजस्व गांव बनाना उनकी सबसे बड़ी प्राथमिकता में शामिल है। उन्होंने स्पष्ट किया कि लालकुआ नगर पंचायत का सीमा विस्तार एवं लालकुआ वासियों को मालिकाना हक, गौलापार में सर्वांगीण विकास कार्य को अंजाम दिया जाएगा और चोर गलिया में भी खेल का मैदान बनाया जाना उनके संकल्प पत्र में शामिल है। उत्तराखंड में बीते 24 घंटे में 713 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं, जबकि 5 मरीजों ने दम तोड़ा है। वहीं 2155 संक्रमित स्वस्थ हुए हैं और 8235 सक्रिय मरीजों का इलाज चल रहा है। आपको बता दें कि कोरोना की तीसरी लहर में कुल संक्रमितों की संख्या 86,561 हो गई है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक 22,944 सैंपलों की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है और 13 जिलों में 713 लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। देहरादून जिले में 227, हरिद्वार में 107, चमोली में 81, नैनीताल में 48, उधमसिंह नगर में 43, रुद्रप्रयाग में 48, पौड़ी में 39, पिथौरागढ़ में 23, अल्मोड़ा में 35, टिहरी में 19, बागेश्वर में 16, उत्तरकाशी में 14, चंपावत जिले में 13 संक्रमित मिले हैं। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए A1 TV। नमस्कार।